जिन्होंने किसान के घर में जन्म लिया, जो OBC से संबंधित हैं, गोविंद सिंह डोटासरा जी को RAJSTHAN प्रदेश CONGRESS कमेटी का नया अध्यक्ष बनाया जाता है। हमारे एक आदिवासी साथी गणेश गोगरा विधायक को RAJSTHAN प्रांत युवा CONGRESS का नया अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है।
नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR सिंह और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK। मैं एक बार एक नेता के यहाँ बैठा हुआ था और मैंने कहा कि S C S T O B C minority के अधिकार, उनकी भागीदारी की राजनीति देश में अब और तेज होगी। तो उन्होंने मुझे कहा था कि ये जाति की राजनीति कब तक चलेगी। मैंने कहा सर ये गलती हो रही है आपसे। दरअसल जाति की राजनीति अब तक उन लोगों ने की है जो जाति व्यवस्था बनाए रखी है, उन्होंने लोगों को जाति के नाम पर तोड़ा है। अब धीरे धीरे जैसे जैसे S C S T O B C minority के लोग स्कूल कॉलेज जा रहे हैं, वो जातियों की बात नहीं कर रहे हैं। S C S T O B C minority जाति नहीं है, ये जातियों का समूह है। OBC 50% की आबादी है जो इस देश में जातियों का समूह है। शेड्यूल कास्ट जातियों का समूह है, शेड्यूल ट्राइब जातियों का समूह है, माइनॉरिटी जातियों का समूह है। और अब तक जो लोग मलाई खाते रहे जाति के नाम पर, उनका वर्चस्व टूटेगा और अब कैटेगरी की राजनीति होगी, जो, जो वर्ग की राजनीति होगी, S C S T O B C minority की राजनीति हो-, राजनीति होगी। और संजोग से SOCIAL MEDIA आने के बाद इसमें तूफान आया है, तेजी आई है और उसका नतीजा भी दिखने लगा है। RAJSTHAN में खुद, अ, SACHIN PILOT जो हैं वो OBC जाति से हैं, OBC में आते हैं। जा, वहाँ का जो गुर्जर समाज है वो OBC में आता है। इस देश में पटेल समुदाय के लोग जो किसान जाति हैं वो OBC में नहीं आते हैं, वो जनरल कैटेगरी में है। जैसे जाट समाज के लोग जो हैं हरियाणा में, वो जनरल कैटेगरी में आते हैं सेंट्रल के, अ, लोकेशन पर, और स्टेट के लोकेशन पर OBC के क-, कैटेगरी में आते हैं। लेकिन एक लगातार सहमति बन रही है, चाहे वो किसान जातियां हों, चाहे S C S T O B C minority की बात हो जो जनरल कैटेगरी में है। मैं ये बातें आपको क्यों बता रहा हूँ? मैं ये बता रहा हूँ कुछ नए जो समीकरण बदल रहे हैं राजनीति में, उसकी वजह से बता रहा हूँ। आप देखिए कि आज सबसे पहले BIHAR, जैसे RAJSTHAN में जब बगावत हुई है और SACHIN PILOT जब गहलोत से अलग हैं, तो सबसे पहले बयान आता है आज रणदीप SURJEWALA का, और वो कहते हैं, आपने मोन्टाज में भी सुना होगा, कि OBC को हमने अध्यक्ष बनाया है, नाम है उनका गोविंद डोटासरा, और आदिवासी को युवा अध्यक्ष बनाया है जिनका नाम है गणेश घोघरा। ये दोनों बात वो कहते हैं कि OBC को अध्यक्ष बनाया है। उसी तरह से गुजरात में उन्होंने, अ, सबसे युवा, ऐसा कभी होता नहीं था, सबसे युवा को अध्यक्ष बनाया है और नाम है उनका हार्दिक पटेल। हार्दिक पटेल को पूरा, अ, आप UP की बात कर ले या BIHAR की बात कर ले या पूरे देश का एक OBC समाज जो है उससे रिलेट करता है, उनको पटेल समझता है। और एक बड़ा तबका OBC का जो, जो, अ, UP, BIHAR और तमाम राज्यों में, देश भर में जो OBC का, जो, अ, OBC के लोग हैं, वो हार्दिक से अपना जुड़ाव महसूस करते हैं।
उसी तरह से आप देखिए कि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, वहाँ बहुत मार काट जोड़ तोड़ मची थी सवर्ण समाज के लोगों को सीएम बनाने के लिए, लेकिन वहाँ भूपेश बघेल को चुना। एक बड़ी गलती हुई थी कांग्रेस से, सीताराम केसरी याद है आप लोगों को, वो OBC के मंझे हुए नेता थे, इंदिरा गांधी के कैबिनेट में रहे, राजीव गांधी के कैबिनेट में रहे। उसके बाद जिस तरह से उनके साथ बर्ताव हुआ, उसके बाद कांग्रेस ने कोशिश तो की थी, लेकिन मनमोहन सिंह के दोनों टर्म में OBC, SC, ST के लोगों को बड़ा कोई पद नहीं दिया गया। लास्ट में शिंदे को गृह मंत्री बनाया जाता है, जो कि शेड्यूल कास्ट से थे, लेकिन उनको कोई बड़ी तवज्जो नहीं दी गई। लेकिन अब साफ-साफ जिस तरह से बीजेपी ने हिंदुआइजेशन, हिंदू की राजनीति की है, उसके बाद से कांग्रेस को साफ-साफ लगने लगा है कि अब हमें जनरल कैटेगरी के लोग वोट नहीं दे रहे हैं और उसका पूरा का पूरा फोकस जो है वो SC, ST और OBC पर है। इसका बानगी आप देखिए कि किस तरह से लल्लू प्रसाद जो खुद OBC कैटेगरी में आते हैं, उसको उन्होंने UP का प्रदेश अध्यक्ष बनाया है और लगातार आंदोलन कर रहे हैं। बहुत सारे युवा, प्रदीप नरवाल हों, आपको बता दें कि जिस तरह से अनूप पटेल हों, इन लोगों को कांग्रेस भागीदारी दे रही है। यादव समाज से लोगों को भागीदारी, मतलब OBC पर फोकस है। BIHAR में कैसे उनसे गलती हो रही है, लेकिन BIHAR को समझना पड़ेगा कि BIHAR में TEJASWI YADAV होशियारी से OBC को अपने साथ रखे हुए हैं और खुद OBC कैटेगरी से हैं और शेड्यूल कास्ट को अपने साथ करने के लिए वो बड़ी गोटी खेल रहे हैं। तो क्या मैं ये वीडियो में इसलिए बना रहा हूँ कि अभी जिस तरह से योगी दुबे को लेकर, विकास दुबे की जब हत्या हुई है, जो इनकाउंटर हुआ है, जो उसकी मौत हुई है और जिस तरह से उस पर आपराधिक उसके पूरे रिकॉर्ड सामने आए, और उसके बाद जिस तरह से MAYAWATI और AKHILEsh यादव ने जिस तरह से ब्राह्मण समाज को, जनरल कैटेगरी को के तरफ पत्ते फेंके हैं, मुझे लगता है कहीं ना कहीं AKHILEsh का ट्वीट आता है, AKHILEsh यादव का, कि सुदामा ही कृष्ण का साथी हो सकता है, कृष्ण ही सुदामा के साथी हो सकते हैं। MAYAWATI का जिस तरह से बयान आता है, सोचिए कि इन नेताओं को समझना पड़ेगा। AKHILEsh, TEJASWI YADAV को भी लगा था कि शायद जनरल कैटेगरी के लोग हमको वोट दे देंगे। मैं फिर कह रहा हूं, इस देश में जनरल कैटेगरी के लोगों का जो वोट पैटर्न है वो इस तरह से है कि उनको मुस्लिम तुष्टिकरण के नाम पर उनसे वोट लिया जाता है, हिंदुआइजेशन के नाम पर वोट लिया जाता है, और वो उस पार्टी को वोट करते हैं जो आरक्षण हटाए, S C S T O B C minority के अधिकार को छीने। SONIA GHANDHI इस खेल को समझने लगी। अब उन्होंने नीट जो OBC के दस हज़ार सीटें जो जनरल कैटेगरी में ट्रांसफ़र कर दी गई थी, उसके खिलाफ उन्होंने प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी थी। मतलब OBC आरक्षण को लेकर वो लगातार उस पर आ, काम कर रहे हैं। तो अभी पीएल पुनिया का कद बढ़ा है। तो बीजेपी ने जिस तरह से OBC के चेहरे खड़े किए लेकिन उसके अधिकार को छीना है, और जब इस तरह से लोग समझने लगे हैं, आज जिस तरह से OBC MAHASABHA, schedule caste, schedule tribe के हजारों संगठन काम कर रहे हैं, सामाजिक रूप से SOCIAL MEDIA के बाद जिस तरह से चेतना आई है, उसके बाद से अब कांग्रेस को लग गया है कि कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं OBC एक बड़ा फैक्टर है चुनाव जिताने में। और चूंकि हम आ, उनको मुस्लिम का ही वोट चाहिए तो वो हिंदू मुस्लिम की राजनीति से अब बीजेपी कांग्रेस निकलना चाहती है, जो गलती इंदिरा राजीव गांधी ने की थी। मंदिर का मसला हो वो राजीव गांधी की थी। पीवी नरसिम्हा राव ने जिस तरह से प्रधानमंत्री होते हुए बाबरी मस्जिद को ढहवा दिया, उसके बाद ही मुस्लिम क्षेत्रीय दलों के तरफ गए थे। अब कांग्रेस को लग रहा है कि हम रिजर्वेशन बचा के SC ST OBC का वोट ले सकते हैं और सेकुलरिज्म के नाम पर हम मुस्लिम का वोट ले सकते हैं। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, अगर कांग्रेस ऐसा सोचती है तो उसको उसको उसके रूप में अमली जामा पहनाना पड़ेगा, उसको बड़े पदों पर SC ST OBC minority को लीडरशिप देनी पड़ेगी, अध्यक्ष हो, प्रेसिडेंट हो, मुख्यमंत्री हो के पद देने पड़ेंगे। और उससे भी बड़ी बात है, उसको भागीदारी के नाम पर, लीडरशिप के नाम पर और वो तमाम फैसले इंप्लीमेंट करने होंगे जो उसको करने चाहिए। गलती हो रही है अगर TEJASWI YADAV, AKHILEsh यादव या MAYAWATI इस खेल को अगर नहीं समझ रहे हैं तो उनके पास बड़ी गलती हो रही है। इस देश में जाति सबसे अहम चीज़ है, जाति के कभी ख़त्म नहीं होती है। जातिवाद, इसलिए मैं कहता हूँ जातिवाद कभी ख़त्म नहीं होता। और बाबा साहब ने इसी को काटने के लिए आर्टिकल 340 में OBC की जातियों की गणना की बात की और और जो हजारों जातियों में जिसको ब्राह्मणवाद मनुवाद ने जाति बनाया, ब्राह्मणवाद और मनुवाद ने जाति बनाई, लोगों को जातीय में तोड़ दिया, यादव, कुर्मी, कोयरी। बाबा साहब ने उसी ब्राह्मणवाद को पलट दिया। उन्होंने जो चार वर्ण व्यवस्था थी, शूद्र, अछूत, वैश्य, ब्राह्मण और क्षत्रिय, बाबा साहब ने संविधान में उसी को पलट दिया। उन्होंने क्या कहा, SC, ST, OBC, minority और जनरल। उन्होंने जातियों के समूह को OBC में तब्दील कर दिया, 340 संविधान बना के, और उन्होंने गणना की बात कही और मंडल कमीशन लागू हुआ और उसको आरक्षण मिल गया। मान्यवर कांशीराम साहब ने OBC को, उनको महत्व पता था, उन्होंने आंदोलन चलाया और OBC को आरक्षण दिलवाया। बीच में उसी OBC आरक्षण के खिलाफ, मंडल कमीशन के खिलाफ कमंडल लेके आडवाणी निकले और हिंदुआइजेशन हुआ। लेकिन आज जिस तरह से नदी में बहुत पानी बह चुका है, आज SC ST OBC minority के युवा जिस तरह से SOCIAL MEDIA पर आए हैं, जिस तरह से लगातार यूट्यूब हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो, फेसबुक पर हो, बहुजन आंदोलन चल रहा है। SC ST OBC minority के बच्चे अपने हक अधिकार के लिए सामने आ रहे हैं। किसान जातियों के बच्चे, चाहे वो जाट समाज के लोगों, सोचिए इसी जाट समाज के लोगों ने गुजरात, RAJSTHAN में आंदोलन चलाया, गोली खाई। जाट समाज के लोगों ने हरियाणा में आंदोलन चलाया, गोली खाई। पटेल समाज के लोगों ने हरियाणा, गुजरात में आंदोलन चलाया, गोली खाई। उसके बाद उनको लगने लगा है कि जो जातिवाद है उसके शिकार वो भी हैं, चाहे वो किसान जातियां हो, चाहे SC ST OBC minority हो। अब कांग्रेस को साफ साफ लग गया कि अगर हमें सत्ता में आना है तो हमें OBC, schedule caste, schedule tribe को जोड़ना पड़ेगा, मुस्लिम्स को जोड़ने पड़ेंगे। लेकिन वो BIHAR में अभी ये करने में सफल नहीं होंगे, UP में करने में सफल नहीं होंगे, छत्तीसगढ़ में नहीं हो सकते हैं, तमिलनाडु में नहीं हो सकते, क्योंकि वहाँ रीजनल पार्टियां मजबूत है।
लेकिन अगर MAYAWATI, AKHILEsh और और TEJASWI YADAV से ये गलती हुई कि वो निश्चित की छोर को अनिश्चित की तरफ जाएंगे, अगर उनको लगता है कि जनरल कैटेगरी के लोग उनको वोट दे देंगे तो वो बहुत गफलत में है और इसमें CONGRESS और प्रियंका GHANDHI और RAHUL GANDHI लीड ले जाएंगे। और जिस तरह से वो S C S T O B C minority के युवाओं को आगे बढ़ा रहे हैं, आंदोलन में शामिल कर रहे हैं, जिस तरह से उनको लीडरशिप दे रहे हैं, उनके तरफ अगर वोट ट्रांसफर हो जाए तो आपको कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं S C S T O B C minority के नेताओं से वैचारिक रूप से बहुत गलतियां हुई है और उन्होंने वैचारिक मान्यवर साहब की तरह आंदोलन नहीं चलाया, लालू यादव की तरह आंदोलन नहीं चलाया, मुलायम सिंह जी की तरह आंदोलन नहीं चलाया, तो CONGRESS कहीं ना कहीं, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, मान्यवर साहब जो कहते थे सांफनाथ नागनाथ, सोचिए शेड्यूल कास्ट के एक सबसे बड़े चेहरे के रूप में नितिन राउत को प्रोजेक्ट किया जा रहा है, जो CONGRESS के S C S T cell, cell के चेयरमैन हैं, उनको UP में लगाया जा रहा है, पीएल पुनिया को लगाया जा रहा है, भूपेश बघेल OBC उनके पास चेहरा है, अब RAJSTHAN में OBC को अध्यक्ष बना दिया गया है, हार्दिक पटेल को बना दिया गया। तो ये समझना पड़ेगा। और अगर इस देश की सच्चाई है, S C S T O B C के लोग मुसलमानों को वोट नहीं देते जब तक गठबंधन ना हो, वो कहते हैं ये मुसलमानों की पार्टी, जैसे ओवैसी को वोट नहीं करते। उसी तरह से शेड्यूल कास्ट की पार्टी को बसपा हो या कोई और पार्टी हो, उसको OBC के लोग वोट नहीं देते हैं जब तक गठबंधन ना हो। उसी तरह से ट्राइबल को भी S C S T minority के लोग वोट नहीं देते हैं जब तक गठबंधन ना हो। उसी तरह से जो OBC की पार्टियां हैं, चाहे वो, चाहे वो AKHILEsh यादव की पार्टी हो या लालू यादव की पार्टी हो, उसको जनरल कैटेगरी के लोग वोट नहीं देते हैं जब तक गठबंधन ना हो। जैसे रामविलास पासवान या नीतीश जी गठबंधन में जाते हैं तो उनको सवर्ण समाज वोट देते हैं, लेकिन गठबंधन ना हो तो नहीं देते हैं। तो ये बात समझना पड़ेगा कि क्या AKHILEsh यादव और MAYAWATI को जनरल कैटेगरी का या अखिल या TEJASWI YADAV को जनरल कैटेगरी का वोट तभी मिलेगा जब वो बीजेपी के साथ गठबंधन में जाएंगे। अगर बीजेपी के साथ वो गठबंधन में नहीं जाते हैं तो किसी कीमत पर उनको जनरल कैटेगरी का वोट नहीं मिलने जा रहा है, इसलिए उनको OBC के वोट पर फोकस करना चाहिए। और मुझे लगता है ये बात CONGRESS समझ गई है और तभी शायद वो खुलेआम कहती है कि हम OBC को अध्यक्ष बना रहे हैं। तो मैं फिर कह रहा हूं, S C S T O B C minority का जो बाबा साहब ने सपना देखा था, जो एकता की उन्होंने बात की थी, जो जातियों को तोड़ के उन्होंने जो S C S T O B C बनाई थी, OBC जातियों का समूह है, शेड्यूल कास्ट जातियों का समूह है, ट्राइबल शेड्यूल ट्राइब जातियों का समूह है, माइनॉरिटी सिख ईसाई क्रिश्चियन तमाम मजहबों का समूह है, उनकी राजनीतिक चेतना अब धीरे धीरे आई है और अब जरूरत है कि इनको एकजुट किया जाए, गोलबंद किया जाए, इनके अधिकारों की बात की जाए। अभी भी जिस नेता को लगता है कि बीजेपी जिस जो जनरल कैटेगरी के मैक्सिमम लोग डेवलपमेंट पर वोट नहीं देते हैं, कोई विरोध देखा आपने पेट्रोल प्राइस हाइक पर, अर्थव्यवस्था चौपट है, कोई विरोध देखा? यहाँ तक लोग लिख रहे हैं कि हमारा गंजी बनियान उतार लें, हम हम बीजेपी को वोट करेंगे। चीन कब्जा हो गया, कोई विरोध प्रदर्शन देखा? दरअसल उनका वोट गिराने का एक ही पैटर्न होता है, वो पार्टी जो आरक्षण खत्म करेगी जनरल कैटेगरी के लोग उसको प्रेफर करते हैं।
वो पार्टी जो मुसलमानों पर नकेल कसेगी उसको वो वोट करना चाहते हैं हिंदू धर्म के नाम पर, और वो पार्टी जो जाति व्यवस्था को कायम रखेगी, सुपरमेसी कायम रखेगी, जो ब्राह्मणवाद मनुवाद को पार्टी कायम रखेगी, उसको वोट करते हैं। तो ये बात कांग्रेस समझ गई है, RAHUL GHANDHI समझ गए हैं, SONIA गांधी समझ गई हैं, प्रियंका गांधी समझ गई हैं। मुझे लगता है AKHILEsh यादव, TEJASWI YADAV, MAYAWAti, हेमंत सोरेन, ये सब लोग समझ लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। फिलहाल संख्या के लिहाज से पचासी परसेंट आबादी है S C S T O B C minority की। आपको अगर इसके आसपास आप राजनीति करते हैं तो आपके सफल होने के चांसेज हैं, क्योंकि वो दौर गया जब इस समाज में राजनीतिक जागरूकता नहीं थी। SOCIAL MEDIA की वजह से बहुत जागरूकता ही है। लेकिन ये मेरी निजी राय है, मेरा पॉलिटिकल ओपिनियन है। आप लोग की क्या राय है? क्या AKHILEsh यादव और MAYAWAti को जनरल कैटेगरी का वोट मिलेगा? और क्या बड़े बड़े पदों पर OBC को बैठा के, शेड्यूल कास्ट को बैठा के कांग्रेस वोट ले जाएगी? और क्या एक बार फिर से राजनीति जो है वो S C S T O B C category के सामने घूमेगी? क्योंकि जनरल कैटेगरी के लोग गोलबंद हैं, वो सिर्फ और सिर्फ बीजेपी के साथ हैं। जो मैंने वोट पर, इस पर आपकी क्या राय है? और क्या अब Congress S C S T O B C पर जोर दे रही है? और क्या लीडरशिप की तरफ जिस तरह से वो बढ़ रही है उसमें क्या बहुजन दलों को अब सावधान रहना पड़ेगा? लेकिन कांग्रेस की अभी भी सबसे बड़ी टेस्ट बाकी है, लिटमस टेस्ट बाकी है कि क्या वो रीजनल जो OBC पार्टियां उसके साथ सम्मानजनक गठबंधन करती है कि नहीं। जब तक वो नहीं करती है तब तक संभव नहीं है कि वो बीजेपी को हरा पाए। तो देखना पड़ेगा कि कितने ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन देते हैं। फिलहाल RAJSTHAN में दिख रहा है, RAJSTHAN में गुर्जर समाज को नाराज करना बहुत मुश्किल था, लेकिन चूंकि कांग्रेस को पता है कि हिंदुआइसन के नाम पर OBC की बहुत जातियां बीजेपी के साथ वोट दे रही है, इसलिए वो अपने ज़मीन जो है एससी एसटी OBC और माइनॉरिटी के आसपास रख रही है और इसलिए उसकी नज़र पटेलों पर है, जाटों पर है, गुर्जर समाज पर है, जो किसान जातियां उस पर भी है, लेकिन उसकी सबसे ज़्यादा जो ओबीजी OBC का अलायंस है उस पर है, OBC की जो OBC पर, एससी पर, एसटी पर। आप लोग की क्या राय है? क्या जनरल कैटेगरी के लोग किसी भी कीमत पर सपा बसपा को वोट देंगे, आरजेडी को वोट देंगे? जब वो कांग्रेस को वोट नहीं देते हैं तो मुझे उम्मीद नहीं है कि इन दलों को वोट देंगे जब तक कि गठबंधन ना हो। और गठबंधन जब जैसे ही आप बीजेपी से करेंगे, आपके साथ मुसलमान, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और OBC की बहुत जातियां आपके साथ नहीं आएंगी, क्योंकि जिस तरह से उनके आरक्षण खत्म हो रहे हैं, जिस तरह से मुसलमानों पर अत्याचार हो रहा है, जिस तरह से अर्थव्यवस्था चौपट हुई है, जिस तरह से महंगाई बढ़ रही है, जिस तरह से पेट्रोल डीजल के दाम हो रहे हैं, तो ये बड़ी खबर थी। कांग्रेस बदल रही है। आप लोगों को क्या लगता है कि क्या कांग्रेस सही जा रही है, कांग्रेस की चाल सफल होगी और कहीं MAYAWAti AKHILEsh यादव से चूक तो नहीं हो रहा? आपकी क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।